हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सुमन गुप्ता, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूं कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड के रूप में जो हम intrauterine contraceptive device patient को लगाते हैं, वह कैसे लगाई जाती है और वह सही जगह पर फिट हुई है कि नहीं हुई है, इसको हम कैसे चेक करते हैं। आइए इस विषय पर बात करते हैं। Intrauterine contraceptive device जो कि इस तरीके की दिखती है और कई नामों से ये आती है, पाँच साल के लिए और दस साल के लिए काम करती है और ये एक रिवर्सिबल मेथड है, आप जब भी चाहें इसको निकलवा सकते हैं, लेकिन यह सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ को नहीं रोकती है। और वैसे ये बहुत ही अच्छा इफ़ेक्टिव मेथड है, अगर क्वालिफाइड डॉक्टर के द्वारा सही तरीके से आईयूसीडी को यूट्रस में लगाया गया है तो ये बहुत अच्छी तरह से काम करती है। ये एक यूट्रस का मॉडल है और इस कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस को इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा यूट्रस में ऐसे फिट किया जाता है और यह अपनी जगह पर इस तरीके से फिट रहती है। जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं और ये चेक कराते हैं कि आपकी intrauterine contraceptive device uterus में सही तरीके से फिट है कि नहीं है, तो डॉक्टर दो तरीके के एग्जामिनेशन करते हैं। एक, वह हाथ से बाईमैनुअल पेल्विक एग्जामिनेशन करते हैं, जिसे हम पीवी एग्जामिनेशन कहते हैं, और उससे फील करते हैं कि थ्रेड जो कि ये सर्विक्स के बाहर आ रहा होता है, ये थ्रेड ये नीचे से फील हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। या फिर पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें इंस्ट्रूमेंट लगाकर सर्विक्स को देखा जाता है और देखा जाता है कि ये थ्रेड दिखाई दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। ये जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस होती है, अल्ट्रासाउंड के द्वारा भी चेक की जा सकती है कि वह यूट्रस में सही तरीके से फिट है कि नहीं है। यहाँ पर ट्रांस एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड किया जा रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि यूट्रस के सेंटर में आईयूसीडी दिखाई दे रही है, जो कि सही प्लेस पर मौजूद है। यहाँ ये ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी है, जिसमें आईयूसीडी दिखाई दे रही है यूट्रस के सेंटर में। इस तरीके से गर्भ निरोधक उपाय intrauterine contraceptive device को यूट्रस में चेक किया जाता है कि वह सही जगह पर है और अपना काम अच्छी तरह कर रही है।